गुड पॉनिंग, सुपरबात केम्छो, सलाम, अमीर, आप सब लोग बहतर होंगे, अपना ध्यान लख रहे होंगे, आप में से कई सारे बच्चे मुझसे पूछ रहे हैं कि सर क्या नीट का सलेवस कम हो गया है, नीट 2023 के लिए सलेवस में कुछ कमी आई है, क्या कुछ चैप आई गई है, हर बार वो दो-चार दिन में खबर आती है कि कल आ रहा है, परसु आ रहा है, तो आएगा तो दिख जाएगा आपको तो ntaneet.nick.in वेबसाइट पर जाकर चेक कर लीजेगा, तो ntaneet.nick.in वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं, ठीके रही बात सलेवस कम हो निकी तो बेटा ऐसी नियूस जो है, वो लास्टर भी कूब उड़ती जी, कि सलेवस कम हो गया है, सलेवस नहीं हड़ गया है, अभी तक कोई पुखता जानकारी इस बारे में नहीं है, और ये सोच कर पढ़ाई को बंद मत कीजिए, कि ये चप्टर नहीं पढ़ूँगा, ये हड़ गया, तो क्या होगा, रहे भाई, कभी पढ़ा हुआ नुकसान में नहीं जाता है, ठीके, पढ़ रखा है ना आपने, ठीके, तो आप में से कही कि दिमाग माता है, ये नहीं आने वाला से लवस तो मैं क्यो महनत करूँ, येकीन मानों आप, ठीके, पिछली बार ये ही सेम हला हुआ था, और उस हला होने के बाद फिर आया सब कुछ वो, ठीके, तो ऐसा मत करो बिटा, कोई कहा होता है, इसमें आपने पढ़ रखाया और नहीं आता है, तो नुकसान नहीं एतना, ठीके, पर नहीं पढ़ रखाया और आता है, तो फिर तो ऊड़ गया, फ कई लोग ऐसे हैं कई टीचर्स कई इंफ्लुएंजर कई दिदी भाहिया लोग ऐसे हैं जो केवल व्यूस के लिए जो है वो कुछ तो भी न्यूस को फिला रहे हैं मतला वाइरल होने के लिए कुछ भी करने को त्यार है तो पॉइंट है कि उसके ट्रैप में मत आई है आप अ और जिन चैप्टर्स के आप बात करें उनको हटा देने के बाद फिर बाइलोजी की दियम बात करें आप किसी भी सब्जेट की बात करें तो कोर एसेंस खतम आता है पुरा हो ठीक है और यह आगे शरके बहुत दिक्कत देगा तो मुझे लगता नी मतला मैं परस्नली सोचत किसलेवस में कोई बड़ा चेंज आएगा या कोई चेंज करेंगे तो बहुत मुझकी लिए इस ठीक है ख्याट वो तो एंटीए ही बहतर बता पाएगा ठीक है और एक सेकेंड उट्टाइए ठीक है ना तो अब वो एंटीए ही बहतर बताना है दूसरी बात एक बहुता और कि एक्जाम के पहले इन सब चीजों पर ध्यान देना कि फॉर्म का बारा है अच्छी बात एक फॉर्म भरनेंगे तब तो एक्जाम निकलेगा ठीक है ना मैं कहता हूँ जो सिलेवस आपके पास है पहले उस पर पढ़ने पर फोकस कीजिए उसके रिविजन फोकस कीजि अब भी तबी भी बहुत कॉम्पिटिशन है नीट के इंदर बहुत कॉम्पिटिशन के इसको हलके में मत लीजिए ठीक है और चलिए आज के हम मॉर्निंग मोटिविशन आज की इंपॉर्टन बात करते हूँ यह है कि बड़ा अच्छा किस्सा मुझे पर पढ़ने में आया अब तक 10 अब 20 साल तक वह नंबर बन रहे है विल गेट सबसे मीर अभी तॉप 10 के अंदर वह शामिल है सबसे हमीराद लोगों में शामिल है और मुझे लगता है कि आने वाले दो साल में विल गेट्स फिर से नंबर बन हो जाएंगे Microsoft ने चेट जीपीटी ले रखा है चेट जीपीटी जो है वो बड़ा खतरनाक चीज़ है गुगल वोगल कर यह लगता है नी सामने उसके चेट जीपीटी जो है वो समीज लिए कि एक प्रकार से एक नया आफ्रेका रिवॉलीशन से गुगल है गुगल से मच बैटर जो है वो काम कर रहा ले ठीक है ठेश तो एक बड़ कहवा कि जू विल गेट से विल गेट्स ने जो है वो ने किस्सा बतला एक इंटर्वी को जो रान कि एक बार वो नियॉर्क एरपोट पर जब वो अपना काम सुरू किये थे उस समय उनके पार ज़़ा कुछ थिक ठाक था लेकिन ऐसा नहीं था कि बहुत अमीर आदियों में शुमार हो जदा लोग उनको जानते भी निते ज्यादा लोग उनको जानते भी थे तो नियॉर्क एरपोट पर एक बार वोत रए तो उनने वहां पर भीन किया कि एक न्यूर्क टाइमस दिखाई पड़ा कि नियॉर्क ताइमस को मेले लूग तो नहें निइव्पबर के पास गईक लड़का था मेरे पास सिर्फ क्रेट काड और तुमारा पास कार्ड की मशीन नहीं है पैसा मेरे पास फुला है नहीं है तो रणके ने मिला कोई बात नहीं है आप ले लीजे निश्पिपर तुमको नुक्सान नहीं जाएगा इससे ठीके सर वह मैंने प्रॉफिट में से मैंने दे दिया आपको जो मुझे प्रॉफिट अख़बार बेचने का होता है तो एक आपको दे दिया मैंने निश्पिपर ठीके विलिगेट्स चले लेके ख़़ए तीन साल बात वह दुबारा उस उस एरपोट पर उत्रे किसी काम से सेम हॉकर लड़का वह तीन साल बड़ा हो गया होगा ठीके उसी के पास पहुंचे वह फिर दुबारा वही शायद निश्पेपर वेंडर वही होगा महां पर इस बार फिर वही हुआ गये निश्पेपर लिया देखा रहे चेंज ही नहीं मेरे पास में बड़ा वाला नोट इस बार नोट था और बड़े ड़ा हंडिड़ डॉलर का नोट था ऐसे दिया उसको तो उसने मुला कि इस तो बहुत बड़ा है कि तब इस ते 25 सेंट 50 सेंट के निश्पेपर के अधिन काम सुरूई कि सुबह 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 का समय चारवे सुबह पाजबह का तो मेरे पास चेंज नहीं है तो विल्गेट से ठीक है फिर रख लीजिये वार वापस रख रख दें तो उनननी आप मुझे याद एक बार बहुत पहले आप और आये थे आप आप ले लिजे कभी मौका मिलगेगा तब बात करें तो विल्गेट ने का ठीक है लेके चल दिये उसकी बाद विल्गेट से वह बहुत पपुलर हुए दुनिया के सबसे अमीर आदमी बन गए तो उनको फिर एक दिन पता नहीं नियोक एरपट पोतरे होंगे उन्हें उस लड़की की लड़का वहां से काम छोड़के कुछी और जगे पर कुछ और काम कर रहा होगा तो धुने भी उसको जाके जो नमबर वन सबसे अमीर आदमी बन गए एरपोर्ट पहुंचे उन्हें याद आई घटना कि यहां पर एक लड़का था उसने में को दो बार फ्री में अखबार दिया है तो क्यों ना मैं उसके जाके बात करो उसको उसके पैसे चुका दूंगा डूड़के को लड़का ना दिखाई पड़े अब विलगेट दुनिया के सबसे हमीर आदमी अपनी टीम को बोला कि भी आप पता लगा कि वो लड़का कहा गया अब वो टीम तमाम पता अब करता है एड़ महिने के बाद मालुम चला एड़ महिने के बाद मालुम चला कि वो लड़का जो है वो सीर्टल में कहीं पर जो है वो किसी शौप मौप में काम करता है तो विल्गेट ने जो है वो का कि चलो fred जाओंग गा एक काउनफे Рोसे के लिए तो वहाँ मिलूं तब दो आपको नाम भी नहीं मालूम था आप कवारों में कुछ वारों में पपोटो आते हैं आपके श्रप्राइब रिए तो मैं आपको पहचान गया कि मैं आपको दो बार मैंने दो आपको दिया था बोले, ठीक है, तुमने मुझे दो बार निस पर दिया था, तो मैं चाहता हूँ कि तुमने मेरी मदद की थी, मैं तुमारी मदद करूँ कुछ, बताओ तुमारे लिए मैं क्या करूँ ऐसा, मैं तुमारे लिए आज कुछ भी कर सकता हूँ, बताओ क्या करना है, बोला नि मु कर आप मेरे उस समय की मदद का अपमान कर रहे हैं तो विलिगेट सिंदम शक्ष हथ प्रत रहे हैं नहीं मेरा ऐसा कोई इंटेंशन नहीं तुम्हारा अपमान करूं मैं फिर यह बताओ कि तुम्हें सा क्यों सोच रहे हैं पुला साहब ऐसी बात है कि जब मैंने आपकी मदद कि उस समय एक बार मैं 16 साल का था एक बार मैं 19 साल का था स्कुल गोइंग था और मैं कोई दुनिया का सबसे अमीर आदमी नहीं था मेरे अख़बार वेचकर जो प्रॉफिट आया करता था उसका उस प्रॉफिट से मैं अपने क्लिए खाना खरिदता था अपने खर्चे गर चलाया करते थे तो जब मी ने आपकी उस समय मदद की थी ना उस समय मैं दुनिया का सबसे अमीर आदमी नहीं था हुए मैं बहुत मामूली सा बेखती था मेरे लिए 25 सेंट भी माईने रखाता था आप कहा मुझे से मकाबला करोगे आपने मेरे को ढूणने के लिए मेरी मदद करने के लिए आपने दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनने का वेट किया आप बताओ बराबरी मेरी कैसे करोगे आप विल्गेट्स को रियलाइज हुआ कि हाँ या मैं तब भी चाता तब भी इसको ढूण लेता पंदरा दिन बार एक महीने बार मैं छे साथ आट साल इंतियार किया उसके बाद मझे याद आया कि वो बच्चा कहा गया आपको बता है ये किस्सा विल्गेट्स ने कब सुनाया जब विल्गेट्स से एक इंटर्वी में पुछा गया ये जो किस्सा है विल्गेट्स ने खुद सुनाया विल्गेट्स से जब एक इंटर्वी में पुछा गया कि बताओ क्या आपसे भी अमीर दुनिया में कोई आदमी है और ये इंटर्वी तब का है जब विल्गेट्स दुनिया के सबसे अमीर आदमी थे क्या आपसे भी कोई अमीर आदमी है तो विल्गेट्स ने का हाँ एक है कहा है वो सीटल में है क्या करता है वो एक होटल में जो है वो वेटर है हूँ तुनिया का सबसे अमीर आग्मी वेटर कैसे फिर विलगेट्स ने एक हिस्सा बताया कि भाई उसने मेरी मदद लेने से मना कर दिया जो चाहे वो करने तियार था उसके लिए उसके लिए उसके लिए उसके लिए तुम नहीं कर पाओगे तुमारे बसकी नहीं है जो हमने समय कर दिया तो किसी की मदद करने के लिए दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनने का वेट मत कीजिए If you want to help someone Go ahead जो capacity उस पर help कीजिए यह मैं उन लोगों के लिए बोल गाँ हूँ जो लोग हमेसा कहते हैं कि हमाई पास काम है काम है काम है हम किसी के के से help कर सकते हैं मैं कहता हूँ कि आपके पास में काम है तो कम में से भी थोड़ा सा help कर सकते हो तो कभी भी अमीर बनने के लिए दुनिया के सबसे अमीर आदी बनने का वेट मत कीजिए यह मैंने क्यों बताया किस्ता को किसी ने मुझे मैसेश किया परसनल पे दो व्न करने की सर हमको पता है कि वो उसका यूट्यूब् चैनल उतना ग्रो नहीं कर रा हैं हमको पता है कि बाइव लोगों की मदद करने का विड़ा हुळा आप पुछ इसना मुझे बार उन मुझे नहीं बनना, Sammy theoon । कि दुनिया का नमबर बं, मैं तो खूश हूkil इस varsity में, जितने बच्चे मेरे पाउस होाटे, उनको पढ़ाकर में खूश हूँ выступ. बता तो में कमें परिजै खूँ हूँ आप, बाकी institute divulgák सो करें हुआ, जाके देखे है 300-400 से उपर लेक्चर पूरे सिलेवस में नहीं है उनके बाइमेंटर्स के लेक्चर की संक्या हजार के असपास है अरे आप इतना क्या पढ़ाते हैं कभी कोर्स खुलके देखा है किसी ऑफलैंट इस्टोट पूरे जाके पढ़के देखा है बाइओमेंटर्स के 1000 DPS 40-50 वीकली टेस्ट आफ्राइंट टेस्ट में लालगता C टेस्ट साट टेस्ट DPS में 25,000-30,000 कुश्चन कमांडो ट्रेनिंग, हर दिन की तक सर्फ ट्रेनिंग ऐसी मजा थोड़ी ना बाइओमेंटर, बाइओमेंटर में के लिए आपको जो महनत लगती, जो डेडिकेशन लगता है उस सिर्फ और सिर्फ बाइओमेंटर्स जानता है I am not a college dropout or something like that की कुछ छोड़के कुश्चुरू के I am a well literate, I am a well literate, I am a MBBS किया, I am a master's of medicine किया, I am a PD diabetology किया, I am a master's of public health किया, I am a इतने diploma है कि संजे सर पीएचडी chemistry, नंदी सर पीएचडी biochemistry, वा बायो टेकलोजी, अमर सर M. Tech कोई भी हलका आदमी नहीं है, हर आदमी जो है वो भारी academics वाला है, knowledgeable person है, तो आदे अधूरे से कभी भी जो है न, आपका खुद का है, आपको हमेशा है यह वो दो आपको हमेशा जो है वो तो आपको प्ट्रिया के असली चीज ओती न, इसको पहचानने के लिए असली करेड़ा चीज होता आधू आजमी को अउत्क्त तो मैं दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनने का है बहुत बड़ा बनने का वेटनी करूंगा किसी के मदद करने के लिए जो है वहां से मदद करूंगा ये बात मैंने विल गेट्स किस्से से सी की अई बात समझ मैं चलो तो ये ऐसी सलाय उल्टी सीरीज दिया मत करो हमारा अपने आप पर मी शर्माएगी तुम पर मी शर्माएगी प्रब्लम ये है कि इस पूरी दुनिया में दिखाया क्या गया है उस पर पूरी दुनिया चल रही है असली में क्या एसेंस है ये लोग पता नहीं कर पा रहे हैं कभी मा के आशिरवाद का विज्यापन देखा है कि कभी मा के आशिरवाद का मा की ममता का विज्यापन आ रहा हो कभी पिता के आशिरवाद का विज्यापन देखा है कि पिता ये पिता है सबको आशिरवाद देगा नहीं भाई बहन के प्यार का कभी विज्यापन देखा है कि यह बहने मेरी प्यार करेगी बहाई यह बहाई जो टू रिलेशन्शिप होते रहा है वह विज्ञापन नहीं होते हैं समझ गया बात पाँ ठीक है वे ग्रेड़ेट आल दी बेस्ट बाई बाई